Joining in guys, Canva mastery course की इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करेंगे Canva के एक हिडन फीचर के बारे में। I guess hidden नहीं बोल सकते उसको, लेकिन हाँ बहुत सारे लोग उसको यूज़ नहीं करते हैं जनरली, जब भी मैंने देखा है कि Canva पर काम करते हैं। बट अगर आप ये जो फीचर है उसको यूज़ करते हैं और उसको काफ़ी you know hundred percent utilise करते हैं तो आपका जो डिज़ाइन है वो बहुत ही एक्यूरेट बनेगा और बहुत ही सिस्टमेटिक बनेगा। तो यहाँ पर हमने जो डिज़ाइन बनाया हुआ है एक बार उसको ओपन कर लेते हैं यहाँ यहाँ से। तो इस डिज़ाइन के अंदर अभी हमने कुछ टेम्पलेट, एक टेम्पलेट हमने लिया था प्रीवियस वीडियोस में हैप्पी न्यू ईयर का। तो इसको अभी अब हम छोड़ते हैं और नीचे चलते हैं यहाँ पर और एक ब्लैंक इस तरह का एक स्लब पेज ले लेते हैं जहाँ पर एक सिंपल सी इमेज है, वीडियो है। इस वीडियो को हटा देते हैं एक बार के लिए, इसको डिलीट कर देते हैं यहाँ से और एलिमेंट्स में जाके हम एक सिंपल सा एक इमेज ले लेते हैं यहाँ से। तो इमेजेस में, फ़ोटोज़ में हम जाएंगे और फ़ोटोज़ में से कोई भी एक इमेज ले लेंगे। तो जैसे हमने लिया न्यू ईयर का ऐसा कुछ इमेज हमने लेते हैं, तो न्यू ईयर का इमेज हमने ले लिया कुछ इस तरह से। अब यहाँ पर समझने वाली बात क्या है दोस्तों, जब भी आप इस पर्टिकुलर एलिमेंट को शिफ्ट करेंगे, यानी इसको लेफ्ट में ले जाएंगे, राइट में ले जाएंगे, तो अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ब्लू कलर्स की आपको लाइंस दिखेंगी, ब्लू कलर्स की लाइंस दिखेंगी। इनको बोलते हैं गाइडिंग लाइंस या फिर गाइडिंग लाइन, गाइडलाइंस। दोनों ही आप बोल सकते हैं, गाइडिंग लाइंस भी आप बोल सकते हैं और गाइडलाइंस भी बोल सकते हैं। गाइडिंग लाइंस क्यों बोला जाता है इनको? क्योंकि जब आप किसी भी डिज़ाइन पे, किसी भी प्रोजेक्ट पे काम करते हैं तो डिज़ाइनिंग एक ऐसा फील्ड है जहां पर आपको चीज़ें सिस्टमैटिक और काफ़ी एक्यूरेटली प्लेस करनी होती है। आप रैंडमली एलिमेंट्स को कहीं भी प्लेस नहीं कर सकते, आपको उनका अलाइनमेंट, उनकी पोजीशन, लेफ्ट राइट से मार्जिन, सारी चीज़ें देखनी पड़ती हैं और मेक श्योर करना पड़ता है कि सारी चीज़ें अपनी जगह पर सही तरीके से प्लेस्ड हैं। तो अगर आप इस एलिमेंट को कहीं भी उठाएंगे तो देखेंगे कि अगर मुझे इस एलिमेंट को इस पूरे बॉक्स के, यानी इस पूरे डिज़ाइन के जो मेरा साइज़ है इसके बीचों बीच लाना है, तो अब अगर मैं ये गाइडलाइंस नहीं होती या गाइडिंग लाइंस नहीं होती तो काफ़ी मुश्किल होता। मुझे देखना पड़ता ऊपर से स्पेस कितना है, नीचे से कितना स्पेस है, लेफ्ट से कितना स्पेस है और राइट से कितना स्पेस है। तो सारा एक्यूरेटली कैलकुलेट करने के बाद ही मैं जो इस इमेज को प्लेस कर पाता। लेकिन जैसे ही मैं इस इमेज को शिफ्ट कर रहा हूँ एक जगह से दूसरी जगह पे, ये लाइंस दिख रही हैं और बीचों बीच लाने का, यानी सेंटर में लाने का सबसे इजी तरीका है, या कैसे पता चलेगा, जब ये दोनों लाइंस, एक जो आप देख रहे हैं कि ऊपर से नीचे आ रही है और लेफ्ट से राइट जा रही है, हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल, तो ये जो दोनों लाइंस हैं जब वो एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रही हैं, दो एक पॉइंट में मिल रही हैं, तो वो दिखा रहा है इस पूरे साइज़ का, इस पूरे पेज का मिडल पॉइंट, और ये दिखा रहा है कि इस इमेज को भी अब मैं बिल्कुल सेंटर में ला चुका हूँ और अब यहाँ पे छोड़ सकता हूँ। अगर मुझे इसको ऊपर ले जाना है तो इसको मैं होल्ड करके वापस ऊपर ले जाऊंगा तो देखेंगे आप एक बॉक्स बन रहा है, एक ब्लू कलर का बॉक्स बन रहा है जिसके लेफ्ट, राइट, टॉप और बॉटम चारों तरफ से जो स्पेस है कॉर्नर से वो सेम है।
तो अगर मुझे इसको बिल्कुल यहाँ ले जाना है तो मैं यहाँ ले जा सकता हूँ, अगर मुझे और कहीं ले जाना है तो और कहीं ले जा सकता हूँ। तो ये जो बाय डिफ़ॉल्ट लाइन्स हैं ये हर बार दिखेंगी। अभी जैसे यहाँ पर सिर्फ एक इमेज है, अगर मैं एक और कोई एलिमेंट ले लेता हूँ, फॉर एग्जांपल एक और कोई मैं शेप ले लेता हूँ, ये बॉक्स ले लेता हूँ इस तरह का, ये मैंने बॉक्स ले लिया यहाँ से। अब इस बॉक्स को अगर मैं शिफ्ट करूँगा तो आप देखोगे कि गाइड लाइंस तो दिख ही रही हैं और इसके साथ साथ अब ये जो बॉक्स है इसको इस पर्टिकुलर इमेज के साथ भी मैं अलाइन कर सकता हूँ। ये यहाँ पर भी मुझे अब जो लाइंस है वो एक्स्ट्रा दिखा रहा है। ये देखिए अब ये यहाँ पे दिखा रहा है कि आपको अगर इस इमेज को जितना राइट से इस इमेज ने स्पेस लिया हुआ है उतना ही बॉक्स को रखना है। तो देखिए अभी सेम अलाइनमेंट किसके थ्रू दिखा रहा है, इस इमेज के थ्रू। अगर मैं यहाँ पर लेके जाऊँगा तो देखो यहाँ पर दिखा रहा है, अगर मैं और कहीं लेके जाऊँगा तो देखो अब ये बॉक्स से, बॉर्डर से भी दिखा रहा है और यहाँ पर इस इमेज से भी दिखा रहा है। अगर मैं एक और एलिमेंट ले लेता हूँ, फॉर एग्जाम्पल ये ग्राफिक ले लेता हूँ, मैंने ग्राफिक लिया। अब देखो अगर इस ग्राफिक को मुझे इस बॉक्स के बिल्कुल सेंटर में लाना है, ये देखो सेंटर में लाना है, इसके ऊपर ले आता हूँ और देखो बिल्कुल सेंटर में, हॉरिजॉन्टली ये सेंटर में है और बिल्कुल बीच में ये आ गया। तो मैं थोड़ा बॉक्स को राइट साइड में खिसका देता हूँ और इस इमेज को अब ऊपर लाने की कोशिश करता हूँ। ये देखो तो ये बॉक्स का सेंटर दिखा रहा है मुझे कि 2023 को बॉक्स के सेंटर में आप कैसे ला सकते हैं। तो अब वो गाइडलाइन दिखा रहा है। ऐसे ही अगर मुझे 2023 को इस इमेज के सेंटर में लाना है तो ये देखो इस इमेज के सेंटर में आ गई। अगर इस 2023 को पूरे पेज के सेंटर में लाना है, साइज के सेंटर में लाना है तो कैसे होगा, तो ये लाइंस जो हैं लंबी वाली उनको देखूंगा मैं और उनको देखकर ये चीज़ मैं कर सकता हूँ कुछ इस तरह से। तो यानी जो लाइंस हैं, गाइडिंग लाइंस हैं, ये आपकी हेल्प करती हैं एक एलिमेंट को प्लेस करने में एक्यूरेटली, चाहे आप उसे पूरे पेज के रिस्पेक्ट में देख लें या फिर किसी और एलिमेंट के रिस्पेक्ट में देख लें, दोनों ही तरह से आपकी मदद करती है। बट ये आपको तभी दिखेंगी जब आप किसी एलिमेंट को आप शिफ्ट करेंगे या मूव करेंगे। अदरवाइज अगर आप सिर्फ डिज़ाइन देखेंगे तो ये लाइंस आपको नहीं दिखेंगी, क्योंकि ये डिज़ाइन का पार्ट परमानेंटली नहीं है, ये सिर्फ आपको टेम्परेरी लेवल पे गाइड करती हैं और उसके बाद जो है ये अपने आप ऑटो हाइड हो जाती हैं। इसके अलावा Canva में एक और फीचर है जो है Ruler. ये तो थी गाइडिंग लाइंस, इसके अलावा एक और फीचर है वो है Ruler. उसको आप कैसे इनेबल कर सकते हैं, यहाँ पर आप जाएंगे फाइल में, फाइल में जाएंगे और यहाँ पर आप, आ, सेटिंग्स पे क्लिक करेंगे, व्यू सेटिंग्स पे, तो यहाँ पर दिखेगा show rulers and guides, show rulers and guides, इस पर क्लिक कीजिए तो देखिए यहाँ पर अब आप देखेंगे कि ऊपर टॉप पर और लेफ्ट में एक Ruler आ गया है। Ruler से क्या होता है दोस्तों, Ruler से हमें एग्जैक्ट अगर हमें कोई you know distance लेना है, मार्जिन लेना है, बिल्कुल एक्यूरेट लेवल का लेना है, क्योंकि अभी जो चीज़ें हो रही थी वो कैसे हो रही थी, वो centre left right top bottom हो रही थी, बट हमें नहीं पता कि इस इमेज और इस कॉर्नर एज के बीच में कितना मार्जिन है, कितना स्पेस है, हमें नहीं पता है। अगर हमारे पास कोई ऐसी स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट है कि हमें 20 पिक्सल का मार्जिन रखना है लेफ्ट से, तो हम वो Ruler की हेल्प से कर सकते हैं। अब Ruler कैसे मदद करेगा, Ruler कैसे मदद करेगा, तो देखो यहाँ से Ruler से फॉर एग्जांपल मुझे ये ऊपर से यहाँ जो एज है ऊपर का, वहाँ से 20 पिक्सल का स्पेस लेना है, ठीक है। ये जो पहले पूरा पेज है इसकी साइज़ बता देता हूँ। इसकी जो साइज़ है वो है 1080 इंटू वन ज़ीरो एट ज़ीरो पिक्सल, यानी एक हज़ार अस्सी इंटू एक हज़ार अस्सी पिक्सल इसकी साइज़ है। तो ये जो आप देख रहे हैं यहाँ पर, ये जो Ruler है ये भी पिक्सल्स में है, ये भी पिक्सल्स में। अगर आप ध्यान से देखेंगे ज़ीरो से स्टार्ट हो रहा है और यहाँ पे 1080 पे ख़त्म हो रहा है। तो विड्थ इसकी कितनी है, 1080, और यहाँ से भी आप देखेंगे ज़ीरो से स्टार्ट हो रहा है और यहाँ तक जाते जाते 1080 पे ख़त्म हो रहा है। तो ये पिक्सल में है Ruler. तो मैं मान लेता हूँ कि मुझे टॉप से 20 पिक्सल का स्पेस देना है, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ से एक, जैसे आप देख रहे हैं डबल साइडेड एरो हो गया, तो इसको यहाँ से क्लिक करूँगा, माउस का लेफ्ट क्लिक प्रेस करूँगा और एक एरो ले आऊँगा। और लेफ्ट साइड में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आ गया ज़ीरो। ये देखिए लेफ्ट साइड में जहाँ मेरा कर्सर है वहाँ ज़ीरो पिक्सल, मतलब अभी कोई डिफरेंस नहीं। मुझे 20 पिक्सल लेना है, थोड़ा और स्क्रॉल करूँगा और ये आ गया मैं 20 पिक्सल पे। तो यानी 20 पिक्सल का मार्जिन ऊपर से यहाँ पे लाके अब इसको छोड़ सकता हूँ। तो अब मैं अगर इस इमेज को उठाऊंगा और यहाँ पे इसको टच करा दूंगा तो अब इस इमेज और इस एज, इसके कॉर्नर के बीच में 20 पिक्सल का गैप है। ये मुझे इस Ruler से पता चला। अब ये Ruler का जब काम खत्म हो जाएगा तो मैं इसको पकड़ूंगा वापस और इसको ऊपर कहीं भी छोड़ दूंगा ताकि ये गायब हो जाएगा, मेरे फाइनल डिज़ाइन में ये नहीं दिखेगा। सेम ऐसे ही अगर मुझे लेफ्ट से भी, यहाँ से लेफ्ट से भी 20 पिक्सल का गैप देना है तो इस बार मैं यहाँ से उठाऊंगा और यहाँ से इसको राइट साइड में ले आऊँगा। तो ये तो ज़ीरो है और ये यहाँ पर 20 पिक्सल आ जाएगा। कभी आपको अगर थोड़ी मुश्किल होए कि 20 नहीं आ रहा, एग्जैक्ट वो नंबर नहीं आ रहा, तो आपको कुछ नहीं करना, आपको सिंपल सा एक काम करना है। आप यहाँ पे नीचे जो ये देख रहे हैं जूम इन, इसको थोड़ा जूम इन कर लो यहाँ से। तो जूम इन करोगे तो ऊपर आप थोड़ा बेटर दिखेगा और यहाँ से आप मैं 20 पिक्सल आराम से ले सकता हूँ कुछ इस तरह से। और जब काम हो जाए और आपको जूम आउट करना है तो यहाँ से वापस जूम आउट कर सकते हो। तो 20 पिक्सल ऊपर से तो था ही, और मैं लेफ्ट में लाऊंगा इसको यहाँ पे कुछ इस तरह से, तो 20 पिक्सल अब यहाँ से भी आ गया। अब क्योंकि मैंने वो Ruler वाली लाइन हटा दी थी तो पॉसिबल है कि ये थोड़ा सा नीचे शिफ्ट हो गया, तो मुझे कुछ नहीं करना, मुझे सिंपल सा वापस ऊपर से 20 पिक्सल का Ruler लाना है। और ये देखो 19 पे था ये, तो इसको थोड़ा नीचे लाते हैं, एक बार हटाते हैं, जूम इन करते हैं और जो हमने Ruler है हमारा उसको 20 पे एडजस्ट कर देते हैं। ये मेरा 20 एडजस्ट हो गया। तो ऊपर से भी 20 पिक्सल का गैप है और लेफ्ट साइड से भी 20 पिक्सल का गैप है। तो अब मुझे सिर्फ इन दोनों Ruler के लाइंस के इस पॉइंट पे इसको लाके छोड़ना है। तो लेफ्ट से यहाँ से भी अब 20 पिक्सल का गैप है और यहाँ से भी 20 पिक्सल का गैप है। गाइज ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है कि जो साइज़ है आपकी, साइज़ की जो यूनिट है, जैसे यहाँ पर पिक्सल है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि हर बार आप पिक्सल में ही साइज़ लेंगे। कभी आप इंचेस में साइज़ ले सकते हैं, सेंटीमीटर में ले सकते हैं या मिलीमीटर में ले सकते हैं। उस केस में जो ये Ruler है वो भी उसी यूनिट पे काम करेगा। अगर पिक्सल है तो एक दो पिक्सल या 20-30 पिक्सल के अकॉर्डिंग चलेगा।
सेंटीमीटर है तो सेंटीमीटर के अकॉर्डिंग चलेगा, इंचेस है तो इंचेस के अकॉर्डिंग चलेगा। तो इसलिए आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है। तो ये जो Ruler है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ऐसे आप एक नहीं, आप कितने भी ला सकते हैं, जैसे एक, दो, तीन, अलग अलग। और ये जब आप बहुत कोई बड़, बड़ा प्रोजेक्ट होगा जिस पे आप काम कर रहे होंगे तो वहाँ पर आपको इनकी काफ़ी ज़रूरत पड़ेगी, बिकॉज आपको हर चीज़, छोटी से छोटी चीज़ काफ़ी डिटेल में काम करना पड़ेगा अगर आप एक अच्छे ग्राफिक डिज़ाइनर बनना चाहते हैं, प्रोफेशनल ग्राफिक डिज़ाइनर बनना चाहते हैं। बिकॉज पूरे you know पूरे डिज़ाइनिंग प्रोजेक्ट में, या मान लीजिए कोई इमेज आप बना रहे हैं, पोस्टर बना रहे हैं, तो उस पूरे पोस्टर में आप नहीं चाहते कि कोई भी चीज़ थोड़ी भी इधर उधर लगे, क्योंकि डिज़ाइनिंग में अगर हर चीज़ सिमेट्री में होगी या हर चीज़ अपने सही जगह पे होगी, जो भी मार्जिन है, स्पेसिंग है, गैप है, वो हर चीज़ अगर एक्यूरेटली होगी तो ओवरऑल डिज़ाइन जो है वो काफ़ी अच्छा लगेगा। समटाइम्स मैंने ये देखा है कि जो नए डिज़ाइनर्स होते हैं या जो अभी अभी डिज़ाइनिंग सीख रहे होते हैं, उनको ये लगता है कि सर एक पिक्सल से क्या होगा, दो पिक्सल से क्या होगा, या पाँच पिक्सल का गैप किसको ही दिखेगा। लेकिन जब ऐसा वो एटीट्यूड रखते हैं तो ओवरऑल प्रोजेक्ट में, ओवरऑल उस फोटो में या पोस्टर में छोटे छोटे एलिमेंट्स में ये गलतियाँ होती रहती हैं और फिर ओवरऑल जो लुक है उस प्रोजेक्ट का वो अच्छा निकल कर नहीं आता, वो उतना कन्विंसिंग नहीं लगता। तो ये बहुत ही अच्छी प्रैक्टिस है अगर आप पहले दिन से इसको ध्यान में रखें। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप इतने Ruler लगाएं, लेकिन हाँ, शुरुआत आप थोड़े छोटे you know project से या छोटे इमेज से करें जिसमें ज़्यादा मार्जिन पैडिंग या ज़्यादा एक्यूरेटली की ज़रूरत ना हो, पर धीरे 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 इस चीज़ को आप प्रैक्टिस में लाएं। अब यहाँ से अगर आपको इसको Ruler को हटाना है तो वापस आप फाइल में जाएंगे, फाइल में जाके आप व्यू सेटिंग्स में जाएंगे और वापस यहाँ पर क्लिक कर देंगे तो जो Ruler था लेफ्ट और राइट टॉप से वो हट गया। और अगर आपको इस डिज़ाइन को थोड़ा और बड़ा देखना है तो यहाँ से इस पर क्लिक करेंगे एरो पे, और ये जो लेफ्ट का पूरा पोर्शन है ये हाइड हो जाएगा। तो अब आपको और स्पेस मिल गया इस डिज़ाइन को देखने के लिए या इसको किसी और को दिखाने के लिए। तो इस तरह से जो आप Rulers हैं या गाइडिंग लाइंस हैं उनकी हेल्प से अपने डिज़ाइन में एक्यूरेटली और you know ज़्यादा आप कह सकते हैं सिस्टमेटिकली एलिमेंट्स को प्लेस कर सकते हैं और अपने डिज़ाइन को जो है वो और अट्रैक्टिव बना सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, thank you so much, have a nice day.